Hi guys, my name is Nitish and you are welcome to my YouTube channel. So अगर आपके पास 10 से 15 मिनट है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ रुक करके ये वीडियो एंड टू एंड देख लो, because इस वीडियो में एक ऐसा टॉपिक कवर होगा जो आपको बहुत हेल्प कर सकता है। सो आप सभी को पता है कि अगर आप एक डेटा साइंटिस्ट बनना चाहते हो या फिर एक डेटा एनालिस्ट बनना चाहते हो तो आपको statistics का अच्छा नॉलेज होना चाहिए। So that is why I have decided कि इस वीडियो में मैं आपके साथ एक statistics का Roadmap शेयर करने वाला हूँ जो सिर्फ 30 डेज में आपको statistics ऐसे लेवल पे सिखा देगा कि आपको फ्यूचर में गोइंग फॉरवर्ड data science में या फिर DataAnalysis में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी अराउंड statistics. ये पूरा का पूरा Roadmap मैंने बहुत टाइम लेके बनाया है और काफ़ी नॉलेज और एक्सपीरियंस मेरा लगा है इस Roadmap को बनाने में। And I can proudly say कि it covers almost all the topics that are required for statistics. And not only that, इस वीडियो में मैंने साथ ही साथ कुछ Resources भी शेयर किए हैं जो मेरे फेवरेट हैं statistics सीखने के लिए। तो I guess you are interested, let's start the video. तो yeah guys, let me show you the road map. This is the road map जो आपके स्क्रीन पर है। मैंने ये पूरा Roadmap Google sheets पे बनाया है सो that बहुत आसानी से शेयर हो पाए। सो Roadmap की टेक्निकलिटीज बताने के पहले मैं आपको कुछ अच्छी चीज़ें बताता हूँ इस Roadmap के बारे में। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, ये जो पूरा का पूरा मैंने Roadmap design किया है, जो करिकुलम मैंने डिज़ाइन किया है statistics के लिए, ये मैंने काफ़ी लंबा टाइम लेके डिज़ाइन किया है। सो मैं statistics पिछले 5 सालों से पढ़ रहा हूँ, लाइक मल्टीपल टाइम्स मैंने statistics पढ़ा है। बट अभी रिसेंटली जब मैं मेरा पहला data science mentorship batch पढ़ा रहा था, वहां पर मैंने काफ़ी टाइम स्पेंड किया statistics के ऊपर और उसके बाद मुझे काफ़ी नॉलेज आया अबाउट statistics और उस पूरी चीज़ से मैंने फिर ये Roadmap बनाया है। So I can say with 100% confidence कि अगर आप ये Roadmap पूरा कवर करते हो एंड टू एंड, तो statistics में आपका कुछ भी बचेगा नहीं। मे बी थोड़ा इधर उधर कुछ बहुत स्पेशलाइज्ड टॉपिक्स बच जाएंगे, बट जो कॉमन टॉपिक्स है जो इंटरव्यूज में पूछे जाते हैं जिसका आपको नॉलेज होना चाहिए, वो सारे टॉपिक्स यहाँ पे कवर्ड है। ठीक है। सेकंड अच्छी बात, यहाँ पर मैंने सिर्फ टॉपिक्स नहीं लिखे हैं, मैंने साथ ही साथ एक डिस्क्रिप्शन भी प्रोवाइड किया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। सो डिस्क्रिप्शन में क्या है कि मैंने बताने की कोशिश की है कि वो पर्टिकुलर टॉपिक MachineLearning में, data science में, DataAnalysis में कहाँ पे यूज होता है। सो मुझे पर्सनली ये फील होता है कि हमें सिर्फ पढ़ना नहीं चाहिए, हमें ये भी पता होना चाहिए कि हम क्यों पढ़ रहे हैं, राइट। तो ये पूरा Roadmap अगर आप एंड टू एंड स्क्रॉल करोगे तो you would find सारे के सारे टॉपिक्स के लिए मैंने आपको पहले से बताया है कि वो particular topic machine learning, data science, data analysis में कहाँ पे यूज होगा, सो that आपको एक पूरा का पूरा आइडिया हो, ठीक है। सेकेंड अच्छी बात, मैंने यहाँ पर कुछ टॉपिक्स को कलर एनकोड किया है। सो you can see कि कुछ टॉपिक्स आपके येलो कलर में हैं और कुछ टॉपिक्स रेड कलर में है और बाकी के सारे टॉपिक्स व्हाइट बैकग्राउंड में है। तो मैं आपको एक बार बता देता हूँ, यहाँ पे मैंने बता रखा है कि यहाँ पर जो भी येलो सेल्स है इनको मैंने इंपॉर्टेंट मार्क किया, मतलब these are like important topics और ये आपको डेफिनेटली पता होने चाहिए। और जो रेड टॉपिक्स है they are like extremely important topics और हर जगह यूज होते हैं, तो ये तो आपको बिल्कुल ही आना चाहिए, ठीक है। और बाकी के जो टॉपिक्स हैं they are normal topics but still आपको उनके बारे में नॉलेज होना चाहिए। साथ ही साथ मैंने एक और चीज की है, अगर आप नोटिस करोगे तो कुछ टॉपिक्स के आगे मैंने एक ब्रैकेट में एल लगा रखा है। सो उस एल का मतलब है लेटर। इसका मतलब क्या हुआ कि जब आप ये Roadmap पढ़ रहे हो तो इनमें से कुछ टॉपिक्स को आप स्किप कर सकते हो बाद के लिए। ये वो टॉपिक्स हैं जिनको आप तब पढ़ाई करो जब आपको इनकी रिक्वायरमेंट है। जैसे आप एक कोई एल्गोरिदम पढ़ रहे हो और उसमें उस पर्टिकुलर टॉपिक की रिक्वायरमेंट है तो you can come back and you can study the topic, but you can skip it for now. ये ऑप्शन है आपके पास। अगर आप थोड़ा कम टाइम में ये पूरा का पूरा Roadmap कवर कर रहे हो तो you can skip these topics, but Jin topics के आगे एल नहीं लगा हुआ उनको आप अभी कवर करो, लाइन से कवर करो, तभी आपको ज्यादा फायदा होगा। तो ये थोड़ी मेहनत मैंने की है, एडिशनल मेहनत apart from giving you the topics. अब मूव करते हैं Roadmap पे। सो Roadmap किसी भी स्टेटिस्टिक Roadmap की तरह ही है, बस थोड़ा ज्यादा डिटेल्ड है। सो अगर आप देखो तो यहाँ पर मॉड्यूल है और हर मॉड्यूल के अंदर टॉपिक्स है। तो अगर मैं आपको पहले मॉड्यूल्स के बारे में बताऊं तो जनरल है, जैसा रहता है जनरली। हमारे पास DescriptiveStatistics है और हमारे पास InferentialStatistics है, और ये दोनों के दोनों बहुत यूजफुल होते हैं, आपको पता होना चाहिए। तो DescriptiveStatistics में हम ये सारे बेसिक टॉपिक्स कवर कर रहे हैं जो आपको DataAnalysis एंड ऑल में बहुत हेल्प करते हैं। Population versus sample, types of data, measures of central tendency, dispersion, quantiles and percentiles, skewness, kurtosis, और फिर यूनिवेरिएट, बाइवेरिएट, मल्टीवेरिएट एनालिसिस। ये सारे टॉपिक्स हैं जो डिस्क्रिप्टिव के अंदर आते हैं। ये सब भी आप बोल सकते हो डिस्क्रिप्टिव के अंदर आ सकते हैं, like this is the grey area, covariance etcetera. और उसके बाद फिर शुरू हो गया है Probability डिस्ट्रीब्यूशन वाला part, which is extremely important. पूरा का पूरा HypothesisTesting इनके ऊपर डिपेंड करता है। तो रैंडम वेरिएबल्स क्या होते हैं, Probability डिस्ट्रीब्यूशंस क्या होते हैं, पीएमएफ क्या होता है, पीडीएफ क्या होता है, सीडीएफ क्या होता है, कर्नल डेंसिटी एस्टिमेशन क्या होता है, 2D density plots कैसे दिखते हैं। उसके बाद हम टाइप्स ऑफ Probability डिस्ट्रीब्यूशन में आ रहे हैं और जितने भी various types of distributions available हैं वो सारे यहाँ पे लिस्टेड है। Normal distribution, uniform, Bernoulli, binomial, log normal etcetera. ये सारे के सारे डिस्ट्रीब्यूशंस के बारे में मैंने यहाँ पे आपको डिटेल में बता रखा है, ठीक है। उसके बाद फिर हम मेन एकदम InferentialStatistics में घुस जाते हैं, जहां पर हम कॉन्फिडेंस इंटरवल कवर कर रहे हैं, और साथ ही साथ सेंट्रल लिमिट थ्योरम कवर कर रहे हैं, और फिर सबसे मेन हाइपोथेसिस टेस्ट हम लोग कवर कर रहे हैं। सो पहले हाइपोथेसिस टेस्ट का पूरा इंट्रोडक्शन है और फिर जो अलग अलग टाइप के हाइपोथेसिस टेस्ट होते हैं, जो सबसे इंपॉर्टेंट वाले होते तो बहुत सारे हैं, तो मैंने सारे के सारे यहाँ पे लिस्ट डाउन कर दिए हैं, साथ ही साथ बता भी रखा है कि कब कौन सा हाइपोथेसिस टेस्ट आपको यूज करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद लास्ट में there are certain miscellaneous topics जो मुझे लगा कि किसी पर्टिकुलर मॉड्यूल में नहीं आते हैं, तो मैंने उसको अलग से लिख रखा है, जैसे कि Chebyshev's inequality, QQ plot, sampling हो गया, रीसैम्पलिंग टेक्निक्स हो गई, आपके स्टेटिस्टिकल मोमेंट्स हो गए, और बेजियन statistics का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन हो गया, because बहुत डीप में जाना तो like it would be a separate thing, but या थोड़ा इंट्रोडक्शन आपको होना चाहिए, आइडिया होना चाहिए अराउंड बेजियन statistics, ठीक है। तो this is the entire road map. If you ask me, ये Roadmap कवर करने में आपको एक महीना लग जाएगा, अज्यूमिंग आप डेली 2-2.5 घंटे स्पेंड कर रहे हो। So रफली around you need 60 hours to complete this road map according to me. But अगर आप वो 60 आवर्स सही से डेडिकेट करते हो, I promise you आपको काफी अच्छे लेवल पे statistics समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो ये तो हो गया कि क्या पढ़ना है। अब इस क्वेश्चन को आंसर करते हैं कि कैसे पढ़ना है। तो मैंने आपके लिए एक रिसोर्स लिस्ट बनाया है और इस रिसोर्स लिस्ट को आप फॉलो कर सकते हो in order to complete this road map, ठीक है। तो मैं आपको जल्दी से एक आइडिया दे देता हूँ क्या क्या है इस रिसोर्स लिस्ट में। तो मैंने बहुत अच्छे से कैटेगराइज कर दिया है। मैंने अपना एक कोर्स डाला है statistics के ऊपर, मैंने अपने नोट्स डाले हैं, मैंने दूसरों की यूट्यूब प्लेलिस्ट डाले हैं, बुक्स आपको प्रोवाइड की हैं, ऑनलाइन कोर्सेज जो मुझे अच्छे लगे मैंने उनका नाम डाला है, कुछ ब्लॉग्स हैं जो बहुत अच्छे हैं उनका नाम डाला है, और लास्ट में रिविजन के लिए कुछ चीट शीट्स डाली हैं। तो you can see सबसे ऊपर मैंने अपना ही कोर्स रखा है because I feel कि मेरा Roadmap है, तो मेरे कोर्स के थ्रू अगर आप पढ़ोगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा, ऐसा मुझे लगता है। बट अगेन आप बाकी Resources भी फॉलो कर सकते हो। सो मेरे यूट्यूब चैनल पे आपको ये प्लेलिस्ट मिलेगा। प्लेलिस्ट का नाम है मैथ्स फॉर MachineLearning. इसमें फिलहाल 21 लेक्चर्स हैं। लेक्चर्स हैं मतलब these are not small videos, 2-2 घंटे के लेक्चर्स हैं। बट ड्यूरेशन से मत डरो, बहुत अच्छे से सिंपल टर्म्स में पढ़ाया है। आप अगर एक दिन में या 2 दिन में एक लेक्चर भी कंप्लीट करोगे, it would take around 30-35 days to complete all of this. But आपको सब कुछ कवर भी नहीं करना। यहाँ पे सिर्फ 10 लेक्चर्स हैं statistics के ऊपर। ये जो पहले 10 लेक्चर्स आपको दिख रहे हैं, अगर आप ये 10 लेक्चर्स कवर कर लेते हो तो इस Roadmap का अराउंड 90% आप कवर कर लोगे, ठीक है। बाकी के 10% के लिए आप बाकी के Resources यूज कर सकते हो। नेक्स्ट Resources मेरे खुद के statistics के नोट्स, तो ये कुछ 150 पेज का एक PDF है जहां पे मैंने statistics के बारे में नोट्स बनाए हैं। This notes will also help you, और मेरे वीडियो लेक्चर्स के लिए ये एक तरह का बैकअप का काम करेंगे, ठीक है। तो you can go through the notes as well. इसके अलावा मैंने यहाँ पर 2 यूट्यूब प्लेलिस्ट ऐड की है। So one of them is Statistics fundamentals by StatQuest. I guess आपको पता ही होगा, it's an awesome channel to learn statistics and MachineLearning. Second, IIT Madras का I guess एक प्लेलिस्ट है जहां पर इनके लेक्चरर्स ने बहुत डिटेल में statistics पढ़ाया है, तो ये लेक्चर भी मुझे ठीक लगे जितना भी मैंने देखा, तो आप एक बार ये ट्राई आउट कर सकते हो। अगर आप बुक्स की बात करो तो मैंने बुक्स में 2-3 बुक्स यहाँ पे ऐड किए हैं। So the first book is ISLR, introduction to statistical learning, बहुत ही फेमस बुक है और ऑल्दो इसमें स्पेसिफिकली statistics के टॉपिक्स नहीं है बट काफी कुछ statistics रिलेटेड आपको मिलेगा। इसके अलावा एक और बुक है practical statistics for data scientist, this is also a good book, मैंने पढ़ा है इसको काफी एंड टू एंड और काफी प्रैक्टिकल चीजें आपको इसके अंदर मिलेंगी around statistics for data science. ठीक है, तो आप एक बार देख लेना इसमें क्या क्या है। And there is one more book called think stats, ठीक है, छोटी बुक है, 150 पेजेस की है, आप वो भी ट्राई आउट कर सकते हो। यहाँ पर मैंने 3 यूडेमी के कोर्सेज ऐड किए हैं। These are paid courses but इनमें से 2 कोर्सेज मैंने लिए थे और तीसरे का रिव्यू मुझे बहुत अच्छा लगा, तो एक बार प्लीज आप जाके देख सकते हो। These are good courses, बहुत कॉस्टली नहीं है। अगर आपको लगता है कि पेड Resources के थ्रू सीखना है तो these are the options. और उसके बाद यहाँ पर मैंने कुछ 4-5 वेबसाइट्स का लिंक डाला है जो लोग statistics पढ़ा रहे हैं अपनी वेबसाइट पे। इनमें से एक ये वेबसाइट बहुत फेमस है, शायद आपने सुना भी होगा, MachineLearning mastery, और इसमें स्टेटिस्टिक रिलेटेड बहुत ब्लॉग्स हैं, तो मैं काफ़ी फॉलो करता हूँ इस वेबसाइट को। It's a good website, आप फॉलो कर सकते हो, ठीक है। एंड लास्ट में I have provided some cheat sheets कि अगर आपने let's say पूरा का पूरा पढ़ाई कर लिया तो आपके पास रिविजन के लिए थोड़ा सा कुछ होना चाहिए, तो ये चीट शीट्स हैं, 3-4 चीट शीट्स मैंने ऐड की हैं, आप इनको यूज कर सकते हो फॉर रिविजन, ठीक है। So yeah this is the roadmap and these are the resources. ये दोनों ही आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और I would like first of all कि अगर आपको लगता है कि कोई टॉपिक यहाँ पे मिसिंग है, प्लीज कमेंट में लिख के बताना, मैं झट से उसको यहाँ पे अपडेट कर दूंगा। और अगर आपको लगता है कि कोई Resources हैं बहुत अच्छे जो मैं मिस कर गया, तो वो भी आप मुझे कमेंट्स में लिख के बताना, मैं झट से इस फाइल में ऐड कर दूंगा। The goal is very simple कि फ्यूचर में कोई भी जब ये वीडियो देखे तो उसको एक बहुत ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म ऑफ कंटेंट मिले statistics सीखने के लिए, क्योंकि statistics आज की डेट में बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप data science की बात कर रहे हो वहाँ भी यूज होता है, अगर आप DataAnalysis की बात कर रहे हो वहाँ भी यूज होता है। तो that is why it is extremely important for you to LearnStatistics. तो please let's create a very good resource so that जब भी फ्यूचर में कोई आए तो उसको एक बहुत पावरफुल statistics का रिसोर्स मिले, ठीक है। बाकी अगर आपको ये पूरा का पूरा मेहनत जो मैंने किया पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब। हम लोग 100K का मार्क हिट करने वाले हैं and it's a big milestone for me. थोड़ा हेल्प करो जल्दी पहुंचने के लिए, ठीक है। So yeah that's it from my side, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।